Hello friends, welcome back to our channel Reaction India.
Reaction India.
Today with us Tanuja and we are going to react another video of Reaction India.
Hi. Reaction India.
आज का जो हमारा वीडियो होने वाला है वो कह सकते हैं एक एजुकेशनल पर्पस से भी कह सकते हैं या फिर उन लोगों के लिए काफी ज्यादा हाईलाइटेड होने वाला है जो आजकल जो है तैयारी वारी कर रहे हैं, उनके लिए काफी बेस्ट है। तो पहले मैं टाइटल बताता हूँ, China gives Pakistan a nuclear missile tracking ship, is it dangerous for India? ये सबसे बड़ा सवाल है कि अगर चाइना ने पाकिस्तान को कोई ऐसा ट्रैकिंग शिप दिया है जो न्यूक्लियर मिसाइल कह सकते हैं ट्रैकिंग शिप है, तो ये इंडिया के लिए खतरनाक है या नहीं।
हम्म। हम्म।
सो, ये पूरा का पूरा आपको ये वीडियो देखना पड़ेगा। prashant dhawan जी की ये वीडियो है, उनके चैनल पे अपलोडेड है, तो वहां पे जाके आप पूरा वीडियो देख सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं रिएक्शन।
नमस्कार and welcome you all to Study IQ। मैं हूं prashant dhawan. Now recently geopolitics और डिफेंस की फील्ड में एक मेजर डेवलपमेंट हुई है जिसके बारे में आपको पता होना चाहिए। जो चीज इंडिया हार्ड वर्क से, मेहनत से, पैसा खर्च करके बनाता है, पाकिस्तान को ऑलमोस्ट एक फ्री गिफ्ट की तरह मिल जाता है फ्रॉम चाइना, और ये काफी हद तक मैं कहूंगा फ्रस्ट्रेटिंग भी है।
हम्म। हाँ, ये तो है।
रिसेंटली इस पर बहुत सारे आर्टिकल्स पब्लिश हुए हैं। यहाँ पर आप देख पाओगे, with help from China Pakistan navy gets first spy ship.
ओके,
Now दूर से आप अगर हेडलाइन पढ़ोगे ना, आपको लगेगा ओके ठीक है, स्पाई शिप मिली है पाकिस्तान की नेवी को, कौन सी रिमार्केबल बात है।
अच्छा,
देखो ये कोई मामूली स्पाई शिप नहीं है।
हाँ।
इस ship के जरिए पाकिस्तान इंडिया के मिसाइल्स को ट्रैक कर सकता है, स्पेशली जो न्यूक्लियर मिसाइल्स हैं उनको ट्रैक कर सकता है।
okay, okay,
और ये काफी हद तक आप कह लीजिए एक सस्ता पाकिस्तानी वेरिएंट है आईएनएस ध्रुव का। यहां पर आप देख पाओगे इससे related article, Pakistan navy gets first spy ship PNS Rizwan.
हम्म।
जिस तरीके से भारत का आईएनएस ध्रुव है, हमारी जो नेवी की शिप्स होती है ना, उनके पीछे हम लगाते हैं आईएनएस। आईएनएस की फुल फॉर्म होती है Indian naval ship. Similarly Pakistan की जो शिप्स हैं उनके पीछे लगता है पीएनएस, पाकिस्तान नेवल शिप। और अगर आप सोच रहे हैं स्पाई शिप कोई छोटी सी चीज है, नहीं, बहुत ही सेलेक्ट ग्रुप ऑफ कंट्रीज के पास खुद की स्पाई शिप होती है, जैसे कि भारत, मैंने आपको बताया आईएनएस ध्रुव, फ्रांस के पास है, यूएस के पास हालांकि काफी कम है, यूके के पास है, रशिया के पास है, और चाइना के पास दुनिया की सबसे ज्यादा स्पाई शिप है। और अब इन्होंने पाकिस्तान के लिए भी काफी लो क्वालिटी की और आपके लिए छोटी स्पाई शिप बनाना स्टार्ट कर दिया है, मगर तब भी ये भारत के लिए एक बड़ा चैलेंज है। नाउ आगे बढ़ने से पहले ना, सबसे पहले मैं आपको बताता हूं आईएनएस ध्रुव के बारे में, और
okay,
हम्म।
ये जो पीएनएस रिजवान आ चुका है ना, इससे पाकिस्तान और चाइना को क्या एडवांटेज मिलेगा।
हम्म।
नाउ सबसे पहले यहाँ पे आपको एक कॉन्सेप्ट समझना होगा एक मिसाइल ट्रैकिंग शिप का। देखो आज के समय हमें पता नहीं है कि कहां से कब इंडिया पर एक मिसाइल से अटैक हो जाए।
yes,
हमारे पास रेडार्स हैं, हम रेडार्स ऐसी जगह पर प्लेस कर सकते हैं जहां से हमको उम्मीद है कि अटैक हो सकता है, बट इंडिया एक मैसिव कंट्री है।
yes,
आप कैसे एंटिसिपेट करोगे कि you know कोई बे ऑफ बंगाल या अरेबियन सी से कब आप पे अटैक कर दे? तो इसीलिए मिसाइल ट्रैकिंग शिप्स बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। मिसाइल ट्रैकिंग शिप्स भारत की Arabian Sea, Bay of Bengal में हमेशा डिप्लॉयड रहती हैं और देखती हैं कि कौन सा मिसाइल भारत की तरफ लॉन्च किया जा रहा है, अगर किया जा भी रहा है, और कैसे इसका डेटा जल्द से जल्द हम भारत तक पहुंचाकर इंडिया को बचा सकते हैं मिसाइल डिफेंस सिस्टम से। तो जो ये मिसाइल ट्रैकिंग शिप्स है ना, इंडिया के डिफेंस के लिए मैं कहूंगा बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इंटरेस्टिंगली 2021 से पहले भारत के पास ऐसी एक भी मिसाइल ट्रैकिंग शिप नहीं थी और हमारी सबसे पहली मिसाइल ट्रैकिंग शिप थी आईएनएस ध्रुव।
ओके।
यहाँ पे आप देख पाएंगे इसकी इमेज। 2021 में हमने लॉन्च करी
काफी पावरफुल है ना
हम्म।
आईएनएस ध्रुव। 1500 करोड़ रुपए लग गए इसको बनाने में और आप नोट करोगे बहुत ही यूनिक फीचर्स हैं यहाँ पर, बहुत सारे रेडार्स हैं और इस शिप का काम ही बेसिकली है स्पाइंग करना, रेडार से पता लगाना कि कोई मिसाइल भारत की तरफ लॉन्च तो नहीं हो गया।
पंद्रह सौ करोड़ रुपए लगे इसको बनाने में।
ये शिप अटैक नहीं करेगी, इस शिप में मैक्सिमम एक हेलीकॉप्टर की जगह है, उसके अलावा अटैक करने वाले कोई फीचर्स आपको इस शिप में नहीं मिलेंगे। नाउ भारत के डीआरडीओ और एनटीआरओ ने मेहनत करके एक तो बनाई आईएनएस ध्रुव और उसके बाद आईएनएस ध्रुव से थोड़ी सी छोटी शिप आप कह लीजिए आईएनएस अन्वेष, ये दोनों हमने डिप्लॉय कर दी अरेबियन सी और बे ऑफ बंगाल में। ये इंश्योर करती हैं ये दोनों शिप्स कि कभी भी इंडिया पे कोई सरप्राइज अटैक नहीं होगा। This is very important. Now India ने देखो ये सब अकॉम्प्लिश जो किया है ये कोई छोटी बात नहीं है, क्योंकि दुनिया में अगर मैं आपको दिखाऊं कि किस कंट्री के पास कितनी मिसाइल ट्रैकिंग शिप्स हैं तो आप जान के हैरान हो जाएंगे। चाइना, यूएसए, फ्रांस, रशिया से कोसों आगे है। यहाँ पे आप देख पाओगे ये है चाइना की मिसाइल ट्रैकिंग शिप्स।
अच्छा।
इन शिप्स को इन्होंने रखा है युआन वैंग क्लास में। यहाँ पे आप देख पाओगे युआन वैंग 1 2 3। काफी बार ये शिप्स इंडियन ओशन में भी आ जाती है, आपने नोटिस किया होगा। फिर बहुत सारे आर्टिकल्स पब्लिश होते हैं, रिपोर्ट्स पब्लिश होती है कि चाइना की मिसाइल ट्रैकिंग शिप आज के समय इंडियन ओशन में है। ज्यादातर चाइना इन मिसाइल ट्रैकिंग शिप्स का यूज करता है इंडिया के मिसाइल टेस्ट पर स्पाइंग करने के लिए। नाउ चाइना के पास आप देखोगे टोटल 6 मिसाइल ट्रैकिंग शिप्स हैं और भी ये बना रहे हैं। फिर फ्रांस के पास है एक, जी हाँ गिनती की एक।
छह हैं इनके पास।
इंडिया के पास दो है, जैसे मैंने आपको बताया आईएनएस ध्रुव और आईएनएस अन्वेष।
यार, सबसे ज्यादा चाइना के पास ही है ना।
रशिया के पास एक जमाने में बहुत सारी हुआ करती थी, मगर ज्यादातर स्क्रैप कर दी जा चुकी है या फिर म्यूजियम में पड़ी हुई है। यूएसएसआर से लेकर रशियन नेवी में जो फॉल आया है ना, ये कमाल का है। यूएसएसआर के आप अगर देखोगे aircraft carrier, missile tracking ship, submarines, अलग ही नंबर था। रशिया के पास बहुत ज्यादा छोटी नेवी है कंपेयर टू यूएसएसआर।
बाप रे।
फिर अगर हम बात करें यूएसए की, तो यूएसए के पास भी गिनती की ऐसी दो मिसाइल ट्रैकिंग शिप्स हैं।
हम्म। यूएन में अ,
यूनाइटेड
तो इंडिया अगर एक और मिसाइल ट्रैकिंग शिप बना लेता है तो इंडिया
उसके बाद भी कमी है यार।
रशिया के पास सबसे ज़्यादा था।
सेकंड स्पॉट पे आ जाएगा in terms of numbers of missile tracking ships.
China के पास है ना, Russia के।
रशिया के पास था, उन्होंने ज़्यादातर स्क्रैप कर दिया, मतलब उन्होंने खराब कर दिया।
Now ये सब हम करते हैं, हम इंडियंस करते हैं अपना टैक्स पेयर खर्च करके। डीआरडीओ की रिसर्च लगती है, हमारे साइंटिस्ट इस पर काम करते हैं, कोई बाहर की कंट्री हमको हेल्प नहीं करती इसमें। मगर पाकिस्तान को एक इनॉर्मस एडवांटेज है चाइना का। जैसे मैंने आपको बताया, चाइना की आज के समय एक एक्सपर्टीज हो चुकी है ऐसी मिसाइल ट्रैकिंग शिप्स को बनाने में।
हम्म।
और जो ये पीएनएस रिजवान है ना, ये इफेक्टिवली पाकिस्तान को एक बेसिक डेटा दे ही देगी मिसाइल ट्रैकिंग के लिए। कल को आप मान लीजिए हाइपोथेटिकली स्पीकिंग, भगवान ना करे कभी ऐसा हो कि इंडिया पाकिस्तान के बीच में मेजर वॉर हो जाती है और उस केस में अगर इंडिया मिसाइल लॉन्च करता है टुवर्ड्स पाकिस्तान तो पीएनएस रिजवान कुछ हद तक पाकिस्तान को बचा सकती है या फिर कुछ सेकंड्स पहले मैसेज भेज सकती है कि मिसाइल आ रहा है, छुप जाओ।
हम्म।
और अगर यहाँ पे आप सोच रहे हैं कि चाइना ये मिसाइल ट्रैकिंग शिप्स पाकिस्तान को क्यों दे रहा है, तो इसके कई रीजन है।
हम्म।
पहला रीजन तो ये है कि जो ब्रह्मोस मिसफायरिंग इंसिडेंट हुआ था ना, इसने पाकिस्तान की सिक्योरिटी एस्टेब्लिशमेंट को बिल्कुल शेक करके रख दिया है, क्योंकि उनको यकीन नहीं हुआ कि एक सुपरसोनिक मिसाइल इंडिया ने गलती से लॉन्च कर दिया और पाकिस्तान को कोई आइडिया नहीं था वो मिसाइल कब पाकिस्तान में आया, कब उसने हिट किया।
हाँ, एक ब्रह्मोस मिसाइल जाके गिर गया था। हाँ,
Pakistan could not do anything. तो क्लियरली इनको मिसाइल ट्रैकिंग के लिए एक शिप चाहिए थी या फिर कुछ इंस्ट्रूमेंट चाहिए।
उसकी वीडियो काफी वायरल हुई थी।
फिर दूसरा यहाँ पे इशू आता है कि इंडिया के पास ऑलरेडी दो शिप्स ऐसी आ चुकी हैं जो इंडिया को हेल्प कर सकती है डिफेंस के लिए। मान लीजिए कल को इंडिया पाकिस्तान के बीच में वॉर होती है तो उस केस में पाकिस्तान के पास ऑप्शंस बहुत कम होंगी इंडिया को हिट करने के लिए, क्योंकि इंडिया के पास S four hundred missile defence system होगा, हमारा आकाश मिसाइल डिफेंस सिस्टम है, उसके अलावा I N S Dhruv properly देख रहा होगा कि पाकिस्तान का कौन सा मिसाइल इंडिया को हिट करने की कोशिश कर रहा है। तो हमारे पास डेटा ज्यादा होगा, we will be able to defend ourselves. तो कहीं ना कहीं आप कह लीजिए पाकिस्तान ने भी खुद के डिफेंस के लिए चाइना से कुछ ये एक अंडरस्टैंडिंग डेवलप करी होगी कि आप हमको ये पीएनएस रिजवान दीजिए, हमारे लिए ये शिप बनाइए ताकि हम भी खुद के लिए कुछ डिफेंस कर पाए। तो उससे देखिए सिक्योरिटी डायनामिक्स में मुझे लगता नहीं है कि कुछ बहुत बड़ा फर्क आएगा। इंडिया का कोई अभी प्लान नहीं है कि पाकिस्तान को हम अटैक करें या कुछ वॉर वगैरह हो। ये जो शिप है पाकिस्तान प्रीडोमिनेंटली डिफेंस के लिए ही इस्तेमाल करेगा, अटैक के लिए ये शिप इतनी यूज हो नहीं सकती।
या
बट इंडियन पर्सपेक्टिव से आप अगर देखें तो कुछ हद तक फ्रस्ट्रेटिंग है कि जो काम हम लोग हार्ड वर्क से अकॉम्प्लिश करते हैं, पाकिस्तान को बस सिंपली एज ए
मेहनत करके।
फ्री में मिल जा रही है।
गिफ्ट मिल जाता है। खैर अभी के लिए तो एज ए गिफ्ट मिल रहा है, मुझे पता नहीं लॉन्ग टर्म में एक कंट्री के लिए क्या ये हेल्दी है या नहीं। फॉर एग्जाम्पल पाकिस्तान के केस में चाइना पर इतना डिपेंडेंट हो जाना कि आपको स्पाई शिप्स भी चाइना ही बना कर दे, तो लॉन्ग टर्म में देखना होगा कि इसका पाकिस्तान पे क्या इंपैक्ट पड़ता है। But for the time being this is not good for India.
hmm.
और हाँ, फाइनली आपसे मैं आप एक क्वेश्चन ही पूछूंगा जिसका आंसर आप सब लोग करोगे कमेंट सेक्शन में। जो लोग सही आंसर देंगे कोशिश करूंगा कि उनकी कमेंट को मैं हार्ट दे दूं ताकि बाकी लोग समझ पाएं कि सही उत्तर क्या है। क्वेश्चन ये है कि हाल ही में नौसेना भवन कंस्ट्रक्ट कर लिया जा चुका है, आपको बताना है कि ये कहाँ पर लोकेटेड है।
हम्म।
नौसेना भवन भारतीय नौसेना का नया हेडक्वार्टर्स है, ये कहाँ पे लोकेटेड है? मुंबई, कोची, दिल्ली या फिर चेन्नई? कमेंट सेक्शन में करिए उत्तर। और आप लोगों के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट जानकारी, अगर आप लाइफ में एक
I am guessing कोची।
I am Chennai.
bar प्रॉपरली यूपीएससी एग्जाम के लिए अटेम्प्ट देना चाहते हैं, आप।
सो ये थी पूरी वीडियो और इस वीडियो में मुझे सबसे ज़्यादा मतलब जो एक कह सकते हैं ना बहुत ख़राब चीज़ लगी वो होती है कि अगर आप कोई चीज़ मेहनत करके बनाओ, बहुत मेहनत किया, फिर आपने उसको बनाया, फिर आप उसका फ़ायदा उठा रहे हो और कोई आपके साथ में हो और उसको लाके कोई गिफ्ट दे दे, सेम चीज, तो पता क्या होता है, जो सामने वाला बंदा है ना उसको दुख होगा, यार मैंने इतनी मेहनत से बनाया और उसको ऐसे ही लाके किसी ने दे दिया।
<laughs> तो उसकी वैल्यू नहीं होगी ना उसको। <laughs>
तो मतलब थोड़ा सा होता है। सेम चीज यहाँ पे है कि देखो ये कह सकते हैं कि ये थोड़ा थोड़ा कह सकते हैं it's a counterpart for India just because of मतलब mini counterpart for India, कि इंडिया के लिए एक छोटा सा काउंटर पार्ट हो सकता है ये चीज कि उनके पास एक स्पाई शिप है जो कह सकते हैं कि पाकिस्तान में अगर कोई भी ऐसी मिसाइल से अटैक होता है, कुछ भी अगर होता है, तो उनके रडार पे उनको इन्फॉर्मेशन आ जाएगी।
हम्म हम्म हम्म
इसके लिए उन्होंने जो है चाइना से इस चीज़ की मांग की। और ये इसलिए क्योंकि इससे पहले भी एक वीडियो आपने देखा होगा कि हमारे भारत से जो है एक मिसाइल जो है लॉन्च हुई थी, बाय मिस्टेक हुई थी, वो जाके ब्रह्मोस मिसाइल थी जो वहां पे लॉन्च होके जाके गिर गई थी। हालांकि उसके अंदर कुछ था नहीं, वो वैसे ही था, तो उनके रडार में कहीं कुछ नहीं आया, वो डायरेक्ट जाके वहां पे पाकिस्तान में गिर गई, अटैक हो गई थी। बड़ा वीडियो वायरल हुआ था। तो उसके बाद से पाकिस्तान के डिफेंस पे बड़ी सवाल शुरू हुए कि बताओ एक इंडिया से एक मिसाइल इंडिया में आके गिर गई और किसी को पता भी नहीं चला। उसके बाद से ये चीजें स्टार्ट हुई कि उन्होंने अपने लिए एक स्पाइस कह सकते हैं शिप की डिमांड की चाइना से, और चाइना ने उनके लिए बनाना शुरू किया। पीएनएस था ना, पीएनएस, जैसे हमारा आईएनएस है उनका पीएनएस था पाकिस्तान। तो जो है ये सारी चीजें हैं। तो मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं जो है पाकिस्तान भी इस चीज में आगे बढ़ रहा है अपने आप को लेकर कि अपने सिक्योरिटी को लेकर ज़्यादा से ज़्यादा सख्त होने की कोशिश में है। और हालांकि लेकिन इंडिया के पास कह सकते हैं ऐसी काफ़ी सारे अभी नेविगेशन सिस्टम वाले जो हैं स्पाइस शिप हैं जो अभी भी इंडिया को प्रोटेक्ट कर रहे हैं। और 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 इंडिया के पास डाटा भी काफ़ी सारा रहता है, है ना, डाटा बेस बहुत ज़्यादा रहता है।
हम्म
ये सारी चीज़ें हैं। जैसे कि हालांकि अभी सबसे ज़्यादा कह सकते हैं अगर स्पाइस शिप किसी के पास है नेविगेशन सिस्टम का तो वो है चाइना के पास।
हम्म।
और रशिया के पास भी बहुत ज़्यादा था, बट रशिया ने ज़्यादातर स्क्रैप में कर डाल दिया और अभी कुछ भी ऐसे जो अंडर प्रोसेस में है। तो ये सारी चीज़ें हैं। और फ्रांस के पास एक है, इंडिया के पास दो हैं, जिसमें से एक और भी है,
अभी सबसे ज्यादा चाइना के पास है ना।
चाइना के पास बहुत है। तो भाई ये सारी चीज़ें देखो, सिक्योरिटी की बात होती है और देश की सुरक्षा की बात होती है, तो हर देश अपनी सुरक्षा के लिए जो है चाक चौबंद तरीके से कहीं ना कहीं से कुछ करने में लगा रहता है।
और रह- रहना भी चाहिए।
तो ये था पूरा वीडियो। और उन्होंने लास्ट में क्वेश्चन पूछा था, उस क्वेश्चन का जिस जिसको जवाब पता हो प्लीज जो है कमेंट बॉक्स में जाके बताना। हमने तो अपने तरफ से कोच्चि और इन्होंने चेन्नई बता दिया।
मैंने तो तीर मारा है।
सो हाँ मैंने भी। तो लेट्स गो टू कि क्या कमेंट में आता है क्या नहीं आता है। सो आई होप आप सभी को ये वीडियो थोड़ी इन्फॉर्मेटिव लगी होगी और अच्छा भी लगा होगा। मिलते हैं आपको एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye guys.
Bye bye guys.